क्या दोस्तों आपको ये पता है कि खुसी की आसू पहले की सांग से निकलती है? क्या दोस्तों आपको ये भी पता है कि आपका फेवरेट सौंग आपका फेवरेट क्यों है? अगर आपका जवाब नाम है तो ये वीडियो आपको एंट तक देखना चाहिए क्योंकि ये विडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजबल होने वाला है So let's start Fact number 10 सरीरिक रूप से ठक जाने पर लोग अधिक इमांदार हो जाते हैं यही कारण है कि देर रात बात चीट के दोरान लोग कई बातों को कबूल कर लेते हैं Fact number 9 दुनिया के 85% लोग सोने से पहले प्लांस के वारे में सोचते हैं जो वो अपनी जिंदगी में करना चाहते हैं Fact number 8 लंबे समय तक अकेला रहना आपके सेहत के लिए उतना ही बुरा है जितना एक दिन में 15 सिगरेट पीना Fact number 7 एक अधियन के अनुसार या पाया गया की लोग अपने बजाज दूसरों पर पैसे खर्च करकर जादा खुस होते हैं Fact number 6 सफर करने से मास्तिक का स्वास्त अच्छा रहता है इसलिए अधिक सफर करने बालों में दिल का दवरा पढ़ने की संभावना और डिप्रेशन का कम खत्रा होता है Fact number 5 तुम पहले जैसे नहीं रहें बदल गया हो अगर कोई आप से ये कहे तो इसका मतलब है आप में 95% वह चीजे बदल गई है जो उस ब्यक्ति को पसंद थी बाकी आप में कुछ भी नहीं बदला Fact number 4 ब्यस्त रहने पर लोग अधिक खुस रहते हैं क्यूंकि बीजी इंसान को जीवान में निगेटिव सोचने का टैम ही नहीं मिलता Fact number 3 आपका फेबरेट सौंग इसलिए आपका फेबरेट होता है क्यूंकि आप उसे कहीं न कहीं अपने जीवन की किसी इमोशनल घटना से जुड़ा हुआ पाते हैं Fact number 2 16-18 की उमर में हुई दोस्ती अधिक मजबूत होने और अधिक लंबे समय तक चलने की सभामदा जादा होती है Fact number 1 अगर आपका भी गौल फरमाईगा कि खुसी का पहला आसू दाहीने आक से और दुख का पहला आसू बाई आक से निकलता है